हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है magnet brains hindi पर। मेरा नाम है अंकुर बबेले। आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं कक्षा नौवीं का इतिहास। हम आज इतिहास का Chapter नंबर फोर देख रहे हैं, जिसमें आप अभी तक क्या-क्या पढ़ चुके हैं। तो अभी तक आपने इसमें देखा हुआ है, हम अगर पिछले दो टॉपिक के ऊपर बात करें तो आपने व्यावसायिक वानिकी की जो शुरुआत हुई है वो आप पढ़ चुके हैं। व्यावसायिक वानिकी में हमने क्या देखा हुआ था? हमने देखा था कैसे परंपरागत जंगलों को काटकर व्यवस्थित जंगल लगाए गए, जिनकी लकड़ी का उपयोग जहाजों और स्लीपरों के अंदर किया गया। उसके बाद हमने देखा था लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ। जब व्यावसायिक वानिकी की शुरुआत हुई तो जंगलों के नियम लगाए गए, कानून बनाए गए, जिसमें हमारे जो आदिवासी और जंगल में रहने वाले लोग हैं उनको बड़ा परेशान किया गया, मतलब कि वो जंगल में नहीं रह पाए, उनको विस्थापित किया गया, लकड़ी नहीं बीन पाए। ये सारी बातें हम पिछले वीडियो में कवर कर चुके हैं। आज का हमारा वीडियो होने वाला है वनों के नियमों से खेती कैसे प्रभावित हुई, इस टॉपिक को लेकर हम आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि कैसे खेती प्रभावित होती है। तो खेती प्रभावित होने के पहले अगर आप देखें तो सबसे पहले आप समझेंगे यहां पर उपनिवेशवाद है ना, तो इसके प्रभाव के ऊपर हमें बात करनी पड़ेगी। उपनिवेशवाद का कॉन्सेप्ट आप जानते हैं कि अंग्रेजों ने हमारे ऊपर शासन करना स्टार्ट कर दिया है और उनके शासन को ही हम क्या कहते हैं यहां पर उपनिवेशवाद के रूप में जानते हैं, क्योंकि वो हमारी संपदा को ले जाते हैं और अपने देश की तरक्की करते हैं, अपने देश का भला करते हैं। तो उपनिवेशवाद का क्या प्रभाव था? तो उपनिवेशवाद का जो प्रभाव आया, हम इस Chapter में जो बात कर रहे हैं कि यहां पर उपनिवेशवाद ने क्या किया, एक कानून लागू किया। कैसा कानून लागू किया? उस कानून में था जंगल कानून को ये लागू करते हैं। किस कानून को लागू करते हैं? जंगल कानून को लागू करते हैं। और इस जंगल कानून से जंगल के अंदर लोगों का जीवन प्रभावित हो रहा था। हमने पिछले वीडियो के अंदर बात की थी, वो जलाने के लिए लकड़ी नहीं बीन सकते, कंद मूल फल नहीं चुन सकते, ये सारे अधिकार उनसे छीन लिए गए। तो उपनिवेशवाद का जो प्रभाव है वो सबसे ज्यादा पड़ा झूम या घुमंतु खेती के ऊपर। झूम या घुमंतु खेती क्या कहलाती है? झूम या घुमंतु खेती जिसमें आप एक जगह के बाद दूसरी जगह खेती करते हैं, फिर अगली जगह खेती करते हैं। इसका डिटेल हम देखते हैं कि क्या कहलाती है। तो जो खेती है, ये खेती का एक परंपरागत तरीका है जो एशिया और अफ्रीका में प्रचलन में था। कैसा होता है इसमें? इसमें क्या करते हैं, हम जंगल को एक बार काटते हैं, ये वाला जंगल हमने साफ किया मान लीजिए, और यहां पर हमने खेती की। दो तीन साल खेती करने के बाद ये जमीन हम छोड़ देंगे, अगली जमीन को साफ करेंगे, वहां पर खेती करेंगे। बाद में यहां पर क्या होगा, यहां पर भी जंगल आ जाएगा, और यहां पर जंगल आ जाएगा तो जब हमारा कभी चक्कर लगेगा वापस से तो हम फिर इसको साफ करेंगे और फिर इस पर खेती करेंगे। मतलब कि हम अपनी जमीन नई तैयार करते हैं, दो तीन साल खेती करते हैं, फिर उसको छोड़कर चले जाते हैं आगे, उस पर जंगल उग जाएगा, फिर अगला जंगल साफ करेंगे, फिर खेती करेंगे। इस तरीके से जगह बदलते जाना, शिफ्ट होते जाना, इसी को हम कहते हैं झूम खेती, या इसी को कहते हैं हम शिफ्ट एग्रीकल्चर कहलाता है या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर कहलाता है। क्लियर ये बात? तो इसमें हमने देखा कि भाई इस, ये क्या है, एक परंपरागत तरीका है, जमाने से चला आ रहा है एशिया के अंदर और दक्षिण अफ्रीका के अंदर, या अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका के अंदर आपको देखने को मिल रहा है। जंगल साफ करने का तरीका ये, जंगल काटा, आग लगा दी, उसकी राख में जैसी बरसात होगी हम बीज डाल देंगे और जो फसल होगी उसका हम उत्पादन ले लेंगे, हम अपना अनाज प्राप्त कर लेंगे। क्लियर? <clears throat> तो अब बात आती है कि भाई जो ये जो आपकी झूम खेती है इसके कई सारे स्थानीय नाम हैं। कैसे? दक्षिण पूर्व एशिया में इसको लादेंग के नाम से जानते हैं, मध्य अमेरिका में इसको मिल्पा के नाम से जानते हैं, अफ्रीका में इसको चितमैन या तावी के नाम से जाना जाता है, श्रीलंका में ये चेना के नाम से जानी जाती है, हिंदुस्तान में इसे घुमंतु खेती, धया, पेंदा, वेवार है ना, वेवर नेवर, झूम, पोंडू, खंदाद और कुमरी, ये भारत के अंदर, ये भारत के स्थानीय नाम है। अलग अलग राज्यों में से अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो आप ये नाम याद रखेंगे, इनको आप अगर याद नहीं रहते हैं तो लिख लेंगे, क्योंकि ये आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं कि भैया ये क्या नाम है, ये क्या कहलाता है, आपको लिखना पड़ सकता है। तो ये स्थानीय नाम हो गए किसके, आपके झूम खेती या घुमंतु खेती के, जिसपे आप अपने खेत को बार बार बदल रहे हैं, नए जंगल को साफ करते हैं, वहां पर खेती करते हैं, फिर उसको दो तीन साल के बाद छोड़कर चले जाते हैं। तो उनके ये स्थानीय नाम हो गए जिनका आप अलग अलग स्थान पर उपयोग करते हैं, अलग अलग संबोधन वहां पर देते हैं। झूम खेती या घुमंतु कृषि करने का ये क्या है, कृषि करने का एक तरीका है। इसमें क्या होगा कि जंगल के कुछ भाग को बारी बारी से काटेंगे और उसको जलाया जाएगा। जलाने के बाद जो राख पड़ी होगी, तो मानसून की जैसे ही पहली बारिश होगी तो इस बारिश के बाद क्या करेंगे, उसके राख में बीज को बो दिया जाएगा। बोने के बाद फिर क्या होगा, अक्टूबर नवंबर में फसल काट ली जाएगी। इस प्रकार के जो खेत तैयार किए गए हैं इनमें एक इसमें क्या करेंगे, दो एक साल मतलब दो तीन साल तक खेती करेंगे। खेती करने के बाद इनको 12 से 18 साल तक के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। ऐसे ही जमीन पड़ी रहना उसको क्या कहते हैं, परती कहते हैं। मतलब आप जिस पर किसी प्रकार से उपयोग नहीं कर रहे हैं, इस पर खेती नहीं कर रहे हैं, वो क्या कहलाएगी, परती कहलाएगी। तो 12 से 18 साल के अंदर इस पर क्या होगा, फिर से जंगल उग जाएगा, इस पर फिर से जंगल पनपना स्टार्ट हो जाएगा। जब कभी दोबारा से इस तरफ आएंगे या कोई दूसरे लोग आएंगे, वो इसको साफ करेंगे और इस पर खेती करना स्टार्ट कर देंगे। तो ये बात समझ में आई कि क्या क्या है, ये परंपरागत तरीका है जिसमें हम जंगलों के कुछ हिस्से को बार बार काटेंगे और उस पर लगातार खेती करेंगे, फिर छोड़कर चले जाएंगे। इन भूखंडों पर मिश्रित फसलें उगाई जाती हैं। मिश्रित मतलब खाने पीने के लिए कुछ मिक्स फसल उगाते हैं। जो हम जो जगह साफ करते हैं, जो इलाका हमें मिलता है, उस पर हम कुछ मिक्स एग्रीकल्चर करेंगे। कैसा, जैसे मध्य भारत और अफ्रीका में आप देखेंगे ज्वार बाजरा, ये खाने की बहुत अच्छी चीज थी। ये आपका बाजरा है, ये आपका ज्वार है, इनको उगाते हैं, इनकी रोटी बनती है ना, ऐसा कहते हैं ना कि बाजरे की रोटी, ज्वार की रोटी, इनकी रोटी बनती है, खाने के काम में आती है, इसको हम खाते हैं तो ये हमारा पेट भरने का काम करेगी। तो अफ्रीका में और भारत में, मध्य भारत में ये उगाते हैं। ब्राजील में उगाते हैं कसावा। कसावा क्या है, ये कहलाता है कसावा। ये भी, इससे भी क्या है, वो लोग खाने की चीजें बनाते हैं। और आपके लिए जहां तक मैं जानता हूं, आपको बताऊं कि इससे क्या बनाते हैं, साबूदाना भी कसावा से बनता है। तो ये कसावा क्या है, एक कंद तरीके से इसकी खेती, जैसे हम माने कि हमारे यहाँ पर शकरकंद होता है, वैसा ही कुछ यहाँ पर क्या है, कसावा है, इसको निकालेंगे, इसकी खेती ये लोग ज्यादा करते हैं। तो जंगल काटेंगे, कसावा उगाएंगे दो तीन साल तक, फिर छोड़ देंगे।
लैटिन अमेरिका में आप देखेंगे मक्का और फलियां, है ना, बीन्स उगाई जाती हैं। लैटिन अमेरिका के भागों में, जो अमेरिका, लैटिन अमेरिका वाला जो इलाका है वहां पर क्या करेंगे, मक्का, ये भुट्टा लगाया जाएगा ऐसे, और इस भुट्टे से भी मक्के की रोटी भी बनती है। इस भुट्टे को डायरेक्ट भी आप लोग सेक कर खाते हैं ना, अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह चलता है, कोई उबाल कर खाता है, कोई सेक कर खाता है। तो इन मिश्रित फसलों पर हमने अलग अलग जगह पर देखा कि इन मिश्रित खेतों पर अलग अलग, सॉरी, इन खेतों पर मिश्रित फसलें उगाई जा रही हैं। जैसे मध्य भारत और अफ्रीका में ज्वार और बाजरा, ब्राजील में कसावा और लैटिन अमेरिका में मक्का और फलियां यहां पर उगाई जा रही हैं। क्लियर ये बात? तो ये क्यों उगा रहे हैं? क्योंकि ये इनका मुख्य खाद्य पदार्थ है जो इनका पेट भरने का या इनका जीवन जीने का एक तरीका होगा, क्योंकि अगर खाना नहीं मिलेगा तो आप जीवन नहीं जी पाएंगे, तो उसके लिए इनकी बड़ी आवश्यकता पड़ रही है। अब अगर आप देखें कि जो यूरोपीय वन रक्षक हैं, तो यूरोपीय वन रक्षक जो आए, मतलब वन की रक्षा करने के लिए जिनकी नियुक्ति की गई है, वो झूम खेती का यह तरीका जंगलों के लिए नुकसानदेह था, ऐसा वन रक्षकों का कहना था कि वो इस पर बात नहीं करेंगे या इसको वो और अलाउ नहीं करेंगे। अगर आप इस तरीके की कोई क्रियाविधि करते हैं तो वो रोकेंगे, टोकेंगे और आपको पकड़ेंगे। उनके हिसाब से यह क्या है तरीका, नुकसानदेह है, नुकसान पहुंचाएगा। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों कह रहे हैं ना? तो इसके पीछे कारण है क्योंकि ऐसी जमीन पर रेलवे के लिए इमारती लकड़ी, ये लकड़ी वाले पेड़ नहीं उगाए जा सकते। अब आप इसको समझना, कॉन्ट्राडिक्शन जो है, मतलब अगर हम देखें कि इसमें आप दोनों का मत, यूरोपीय वन रक्षक भी पेड़ उगाएगा, है ना, ये पेड़ उगाएगा और उन पेड़ों को ये काटेंगे भी, हमने देखा भी है, और वो काट कर उससे क्या मिलेगी, इनको लकड़ी मिलेगी, और उस लकड़ी का उपयोग कहां करेंगे, रेलवे और जहाज में करेंगे। तो ये पेड़ काट रहे हैं तो अच्छा है, और हमारे आदिवासी और जो घुमंतु खेती करने वाले लोग हैं वो पेड़ काट रहे हैं तो खराब है। क्योंकि पावर इनके पास आ गई, ताकत इनके पास आ गई, तो इनने वो वाली व्यवस्था को बंद कर दिया, क्योंकि उनकी जो पुरानी परंपरा चली आ रही थी घुमंतु खेती की या झूम खेती की, उससे इनको पर्याप्त मात्रा में लकड़ी नहीं मिलेगी, और लकड़ी वो नहीं मिलेगी जो इनको चाहिए लंबे लंबे पेड़, क्योंकि ये 10-12 साल के अंदर दोबारा से उस खेत पर आ जाएंगे तो पेड़ बड़ा नहीं हो पाएगा, फिर काट कर खेती करना स्टार्ट करेंगे। तो इनको ये लग रहा था कि ये व्यवस्था खराब है, क्योंकि हम जंगलों से इमारती लकड़ी या वो लकड़ी प्राप्त नहीं कर पाएंगे जिससे रेलवे के स्लीपर बनाएंगे और हवाई जहाज में उपयोग करेंगे। यही तो कहा गया है, इसीलिए तो ये कह रहे हैं नुकसानदेह। अगर इनके मन का होता तो बिल्कुल नुकसानदेह नहीं थी, अच्छी होती। तो इसीलिए इनने क्या कहा है कि नुकसानदेह है, क्योंकि ऐसे जंगलों से इमारती लकड़ी नहीं ले पाएंगे। अब क्या होता है कि जब छोटे जंगल काटते हैं तो आग लगाते हैं, और आग लगाने से बेशकीमती पेड़ भी क्या होते हैं, लपटों की चपेट में आ जाते हैं, जलकर खाक हो जाते हैं। तो इनको उसकी भी चिंता थी कि इमारती लकड़ी भी बर्बाद ना हो। और इस तरीके की खेती में कि आज यहां करी, कल यहां करी, परसों वहां करी, लगान का हिसाब रखना भी मुश्किल था। इन सब बातों से क्या कहा जा रहा था कि जो झूम खेती है वो कैसी है, सही व्यवस्था नहीं है, गड़बड़ व्यवस्था है, इसी कारण से इस पर रोक लगा दी गई और ये खेती हमारी क्या हो गई, वनों के नियमों से ये खेती प्रभावित होने लगी। लोग खेती कर ही नहीं पा रहे, नियम लगा दिए गए तो लोगों के पास अब अधिकार नहीं है जंगल काटने का। हमने देखा था कि जंगलों को उन्हें आरक्षित, सुरक्षित और वन ग्राम में बांट दिया था, ये वैसे बांट दिए गए थे कि आप लकड़ी ले सकते हैं लेकिन आरक्षित में तो आप कुछ भी नहीं ले सकते।
तो लगान का भी हिसाब नहीं था, लगान में भी दिक्कत थी। कप, ये यहाँ पर आपके जो पेड़ हैं वो भी क्या हो रहे थे, चपेट में आ रहे थे आग की। तो इस कारण से लोग क्या कह रहे थे कि भाई ये तरीका अच्छा नहीं है। सरकार ने क्या किया कि घुमंत खेती करने वाले या घुमंतु खेती करने पर रोक लगाने का फैसला किया। अब जब फैसला किया तो इसमें भारत का बहुत बड़ा समुदाय, जिसको आप जंगल में रहने वाला समुदाय कहते हैं, वो तो यही खेती करता है। तो उससे क्या हुआ कि आप रोक लगाएंगे तो उस पर तो बड़ा प्रभाव पड़ेगा, वो क्या करेगा, क्या खाएगा, कहां जाएगा। तो इस पर रोक लगाई तो अनेक समुदायों को जंगलों में जैसे ही रोक लगाई तो उनने विरोध किया। तो जब रोक लगाई और जंगलों को उनने अपने अधीन किया, अपने नियंत्रण में किया, तो अनेक समुदायों को जंगलों में उनके घरों से जबरन विस्थापित मतलब निकाल कर बाहर कर दिया गया, दूर जाने पर मजबूर कर दिया गया। कुछ लोगों ने अपना, कुछ को, कुछ ने क्या किया, कुछ लोगों ने अपना, कुछ ने, कुछ ने अपना पेशा बदल दिया या कुछ को अपना पेशा बदलना पड़ा, है ना, सॉरी, कुछ को अपना पेशा बदलना पड़ा। पेशा मतलब खेती से क्या हो गए, खेती से व्यापारी बन गए, वो जंगल के उत्पाद खरीद कर बेचना स्टार्ट कर दिया। कुछ ने छोटे बड़े विद्रोह के जरिए क्या किया, अपना प्रतिरोध किया। भाई विद्रोह तो करेंगे यार, हमारी रोजी रोटी छीन ली तो विरोध करेंगे। कुछ लोग समझ गए कि कुछ उत्पादों को बेच बेच कर काम चला सकते हैं तो वैसा भी किया, और जो नहीं समझ पाए उनने बड़ा विरोध किया। करेंगे ही ना, यही उनका परंपरागत तरीका था खेती का, उससे वो फसल उगाते थे और अपना जीवन यापन करते थे। तो आप समझ गए होंगे कि वन के नियम जैसे आए तो जो जंगलों के जो लोग थे, जो खेती कर रहे थे, झूम खेती, उस पर रोक लगा दी गई, उनको अपना पेशा बदलना पड़ा, उनको अपने घरों से बाहर जाना पड़ा और दूसरे पेशे में जाना पड़ा, और कईयों ने विरोध भी किया, प्रतिरोध भी किया। तो यहां तक की बात क्लियर है ना कि भाई कैसे वन के नियमों से आपका जीवन प्रभावित हुआ या खेती प्रभावित हुई। Magnet Brains ने आपकी सुविधा के लिए अपनी एक वेबसाइट डेवलप की है। तो इस वेबसाइट का उपयोग करने के लिए सर्च बार में लिखेंगे magnet brains dot com. जैसे ही आप magnet brains टाइप करते हैं तो आपको इस आप वेबसाइट में प्रवेश कर जाएंगे। वेबसाइट में प्रवेश करते ही आप क्या है, आपके सामने ये कोर्स के ऑप्शन होंगे, आपको यहां से कोर्स सेलेक्ट करना। मान लीजिए कि आप hindi medium सेलेक्ट करना चाहते हैं, आपने hindi medium सेलेक्ट किया, फिर आपके सामने सारी क्लासेस आ जाएंगी। तो जो भी क्लास आपको ठीक लगती है उस क्लास का वीडियो आप देख सकते हैं। माना कि आप कक्षा नौवीं के विद्यार्थी हैं तो आपने नाइन्थ सेलेक्ट की। जैसे ही आप नाइन्थ सेलेक्ट करेंगे सारे टीचर्स आपके सामने होंगे। आप history देखना चाहते हैं, इतिहास पढ़ना चाहते हैं तो यहां पर वॉच now का बटन होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही वॉच now पर आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा, वॉच now पर क्लिक करते ही ये ऐसा Chapter का आपका पूरा सिलेबस खुल जाएगा, हर Chapter का खुल जाएगा। हमने Chapter 1 पर, ये Chapter 2 पर, जिस पर भी क्लिक करना क्लिक किया, सारे वीडियो ओपन हो जाएंगे। सारे वीडियो ओपन होंगे तो उसके अंदर जो टॉपिक है उन टॉपिक में आपको जो भी वीडियो देखना है तो उसके सामने से वॉच now पर जाएंगे, क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो वीडियो चल जाएगा। पूरा वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि अगला वीडियो अभी तुरंत देखना, तुरंत आप बटन दबाइए नेक्स्ट वीडियो का और अगला वीडियो भी देखिए और अपनी पढ़ाई को निरंतर जारी रखिए बिना किसी व्यवधान के, बिना किसी परेशानी के।
Magnet brains Hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा छह से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। ये वीडियो प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या है, आप Magnet Brains hindi को सब्सक्राइब करें, जो भी वीडियोस आते हैं, जो भी सेशंस होते हैं उनको लाइक करें, अपने दोस्तों में जमकर शेयर करें और कमेंट कर कर हमें भी बताएं कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।